नमस्कार दरनगरी न्यूस की खास पेश्कस डिजिटल विलिटिन में आपका स्वागत है मैं हो ललित वर्मा चलिए रूख करते हैं आज की बड़ी खबरों की राज्तान में साथ सीटों पर हुए विदान सबाउट चुनाओं में पांच सीटों पर बीजेपी जीत का जश् प्रभारी राधामोन दुआरा सचिन पाइलेट अनुमान बेनिवाल नरेश मेना इस्वर्गियर जुवेर खान ओला परिवार के साथ ही राजकुमार रौत पर दिये विवादित बयान के बाद एक बार फिर से राजस्तान में जोरदार विरोत देखने को मिल रहा है अनु 12 नमंबर को समरावता में हुई गटना के बाद पुलिस ने नरेश मेना को हिरासत में लेकर कोट में पेश किया था जहां से नरेश मेना को 14 दन की न्याईक हिरासत में भेज दिया गया था और अब इस न्याईक हिरासत की अवधी पूरी होने जा रही है तो वहीं पुलिस वराब नरेश मिना को दो अन्य मामलों में न्याई किरासत में मांग जाने की जानकारी मिल रही है। कि लोकेश शर्मा पर कौन टैपिंग के आरोप लगे थे हाली में पोर्ट ने लोकेश शर्मा की ग्रफदारी पर रोख अठाने के साथ ही उन्हें दिनली में ग्रफदार कर लिया गया है। में राजस्तान में दस्तक दी थी और करीब चार दिनों में तापमान गिरने के साथ ही लोगों को सर्दी का एसास होने लगा था। लेकिन पीते दो दिनों में एक बार फिर से मौसम बदनने लगा है। युवाओं ने इस भर्ती से जुड़ी विसंगतियों को राजस्तान करमचारी चैन बोर्ड के सामने रखा है। युवाओं से संभाद किया वे इनकी मांगो पर विचार करने का आश्वाशन दिया है। आते समय विदुत कर्मी बालविंदर पर राजस्तान करमचारी चैन बोर्ड दुवारा भरती परिक्षाओं में नकल और धानली रोपने के लिए अब टैबलेट बेस टेस्ट कराने की तैयारी की जा रही है। के लिए जैपुर के दुर्गापरा इस्तित करमचारी चैन बोर्ड का रहले में 26 और 27 नवंबर को मौक टेस्ट का आईजन किया जाएगा। को करमचारी चैन बोर्ड ने ऑपरेशन गोडवन का नाम डिया है राजयतान करमचारी चैन बोर के अत्यक्ष आलोक राज में बताए कि व्रती परिक्षा कितनी कारगर होगी इसको जांसने के लिए सबसे पहले मॉक टेस्ट का आईजन किया जा रहा है ये मॉक टेस्ट 26 और 27 नमंबर को जैपुर में आई जित होंगे इसमें चार अलग-अलग पारियों में 400 स्टुडेंट को बुलाया गया है भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए पहले टेस्ट मुकाबले में भारत ने ऑस्ट्रेलिया पर शांदार जीत दर्द की है भारत ने ऑस्ट्रेलिया को पहले मैच में 205 में रनों से अराया पर्त में पहले ऑस्ट्रेलिया में किसी महमान टीम की ये पहली जीत है के लिए 334 रनों का लक्षे दिया दूसरी पारी में जायस्वाल ने 161 और विराट कोली ने 100 रनों की शांदार पारी खेली जवाब में लक्षे का पीछा करती हुए उस्ट्रिया की टीम 238 रनों पर ही ओल आउट हो गई बहली पारी में पांच विकेट लेने वाले जस्ट्री धूम्रा ने दूसरी पारी में भी तीन विकेट लिए दुनिया की सबसे महेंगी और लोग प्रिय क्रिकेट लीग आई पील में इस समय मेगा उक्षन चल रहा है 24 नवंबर को शुरू है उक्षन में पहले दिन भारतिये खिलाडियों का दबदबा नजर आया रिशापन्त आई पील इतियास के सबसे महेंगे खिलाडी बने रिशापन्त को लखनाव सूपर जाइंस ने 27 करोड रुपए में खरीदा तो वहीं पंजाब किंग्स ने श्रे शायर को 26 करोड 75 लाख रुपए में साथ ही कॉलकता ने वेंकटेश शायर को 23 करोड 75 लाख रुपए पंजाब ने अर्षदीप और यजुवेंदर चैल को 18-18 करोड में खरीदा आईपील 2025 आउक्षन में टॉप बोली वाले पाचो खिलाडी भारती यहीं है वहीं पहले दिन 84 खिलाडियों पर बोली लगी जिसमें से 22 विके और कुल 466 करोड पिचाण में लाख रुपए खर्च किये गए प्रदेश के इसकोलों में अगले मेहने 12 दिसमबर से अदवार्शिक परिक्षा शुरू होने जा रही है लेकिन परात्मिक और उच्च परात्मिक इसकोलों में 33 शिक्षकों के 14,000 पद रिक्त चल रहे हैं ये पद अब अगले शिक्षा 70 में भी भरे जा सकेंगे राज्य परात्मिक और उच्च परात्मिक इसकोलों में 33 शिक्षकों के रिक्त पदों को भरने के लिए हाला कि राज्य सरकार ने रीट पातरता परिक्षा की दोशना कर दी है राजस्तान पातरता परिक्षा के विक्यापन को लेकर शिक्षा मंत्री के अध्यक्षता में कल जैपूर में एक बैठक हो सकती है आपको बता दे कि पूर में शिक्षा मंत्री ने कहा था कि इस परिक्षा का विक्यापन 25 नमबर तक जारी कर दिया जाएगा मगर राजस्तान बोड अजमेर को अधिकर सूसना नहीं मिलने के कारण ये विक्यापन बोड की तरफ से जारी नह जप्ता शॉचेगां हो था जारी कर दो राजस्तान बोड़ोर में आपको झाल जारी कि पूले ये कहारां में अ